हासने की बीमारी है क्या मुझे हसने की बीमारी नहीं है मुझे सच बोलने की बीमारी है यह तो नहीं है अब पिछले अपते लड़की के साथ तो घर गया तो मेरी बीवी ने मुझसे पूछा कि कहां से आ रहे हो तो मैंने सच-सच बता दिया कि मैं एक लड़की के साथ नेरी बीने मेरी अब हुआ ईकले इस हफ्ते से मेरी पिछे डाइवस के पेपर लेके घूम रही है मैं उसे घूमा रहा हूँ मैंने ओफिस के एकाउंट में गफला किया मेरे बाप ने पूछा कि लाक रुपया कहा गया तो मैंने सच बता दिया कि जूए में और लड़की के पिछे खर्च हो गया तो वहां भी जूते पड़े आप चाहते क्या है मैं क्या करूँ हां तो डॉक्टर साब आप मुझे कोई ऐसी दवा दीजिए कि मैं सच बोलना छोड़ दू मंगलान इधर आओ तुब कहां गया थे जी वो डिलिवरी देने मक्षियों की ओफ कल से मैं इडली साबर खाऊंगा केक नहीं हाँ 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 आओ जि देखिये प्यारे लाल जी प्यारे लाल नहीं है जोगमल मकमल प्यारे लाल है अरे मकमल खटमल कुछ नहीं प्यारे लाल बूलू टाइम नहीं है यह इंजेक्शन लगाने के 200 रुपया लगेंगे आप तयार हैं 200 रुपया देने के लिए तयार हूं डॉक्टर सहाब खाली मुझे सच बोलने की बीमारी से बचा लो अब हस्ते हस्ते वहां लेख जाए तीज को भूलना मत लीजे सर छूट के कीड़े यह वह 200 रुपया याद है ना याद है डॉक्टर सब आप इंगिक्शन तो लगाईए तो खूला हूं जा करो ये खूला है के पाल कि पीए दो सो रुपया निकाली का है क हुआ जो सो रुपय जो टैंए यादर है तुम दोनों का दिमाग खराब हो गया िंगिक्शन देने सेenschिए पहले दो रुपया तैं हुआ था मतलब 200 पैसा 200 रुपया नहीं अरे वाह यह जूट का इंजेक्शन लगते ही जूट का पहला वार हम पर 200 रुपया निकालो निकालो पलेट गया पलेट गया आवाज नहीं तो पुलिस को बुलवा कर दोनों को चिटिंगेस में अंदर करवा दूगा बदल गया जूट है मकार कही के मंगता है तो 2 रुपया ले लो अरे हम विकारी हैं क्या तो और क्या है है